नमस्ते, मैं चंदर सेखर, आप सभी को मैं अपने चैनल डिलिजन्ट अकर्मी में स्वागत करता हूँ हम लोग बिहार S.A.C. के लिए एक मैत का सीरिजे स्टार्ट किये थे जिसमें हम लोग प्रते एक दिन बिहार S.A.C. मैं वे मैत का प्रेवी सिर कोश्चन और उस पर अधायत मैत का कोश्चन कर रहे हैं चलिए आज उस स्ट्रिज में हम लोग आगे की तरफ चलते हैं इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले ताकि आपको सबसे पहले लेटेस नोटिपिकेशन मिलता रहे है चलिए अब हम लोग कोश्चन की तरफ चलते हैं देखे हमारा कोश्चन क्या दिया हुआ है हमारा कोश्चन देए तीन सरुपया और चार सरुपय प्रतिकेजी मुल्य वाली चाहे की दो किस्मों को क्रमसक्ष अनपात में मिस्ट किया जाना चाहिए की मिसरन का मुल्य 320 रुपय प्रतिकेजी हो जाए तो देखे हम इस कोश्चन को ऐलिगेशन लगा के सौल कर सकते हैं देखे पहले किस्म का हमें मुल्य क्या दिया है 300 रुपे प्रतिके जी पहले किस्म का हमें मुल्य क्या दिया है 300 रुपे प्रतिके जी दूसरे किस्म का हमें मुल्य क्या दिया है 400 रुपे प्रतिके जी और इन दोनों को मिलाने के बाद जो मिसरन बन रहा है उसका हमें मुल्य क्या दिया है 320 रुपे प्रतिकेजी तो देखे हम यहाँ allegation लगाएंगे allegation में हम क्या करते हैं बड़े में से हम छोटे को minus करते हैं यानि हम 400 में से 320 minus करेंगे यहां से हमारा क्या निकल किया जागा 80 निकल किया जागा is to अगर हम 300 जो है पर इस टुवन के ratio में मिला दिया जाएगा तो मिसरन का मुल्य क्या होजएगा 320 रुपे पढ़ केजी यानि अगर हम पहले किस्म का 4 केजी लेंगे तो दूसरे किस्म का हमें कितना लेना पड़ेगा एक केजी लेके मिसरन बनाना पड़ेगा चलिए question समझ में आ गया होगा next question पे चलते हैं देखे हमारा question क्या दिया हुआ है हमारा question यह 500 और 900 को समयलित करते हुए इनके बीच ऐसी cool कितनी शंख्या है जो 12, 15, 20 और 30 इन सभी शंख्याओं से फूनतर भिभाज है तो देखे इस question में हम सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले 12, 15, 20, 30 का हम LCM निकालेंगे अब देखे LCM निकालने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं सबसे बढ़े नजबर का factor करते हैं यानि हम सबसे पहले 30 का फेक्टर करेंगे 30 का हम फेक्टर करेंगे सबसे पहले 30 का फेक्टर क्या हो जागा 2 गुने 3 गुने 5 आप देखे उसके बाद हम 20 का फेक्टर करेंगे 20 का फेक्टर क्या हो जागा 2 गुने 2 गुने 5 2 है 5 है 1 2 हम और ले लेंगे तो 20 का फेक्टर हो जा तो देखिए वैसी चोटी संख्या होगी सबसे जो बारे पंदरे बीज और तीस से पूंतर भी भाजित होगी लेकिन हमें जो है संख्या कौन सी लेना है 500 से लेके 900 तक यानि 500 और 900 को समिलित करते हुए हमें लेना है तो देखिए वैसी 60 का हम मल्टिपल लेंगे 60 का हम वैसी मल्टिपल लेंगे जो 500 के करीब होगा तो देखिए अगर हम 60 में 8 से गुना कर लें तो हमारा क्या निकल क्या जागा 480 जो 500 से छोटा है हमें क्या लेना है 500 और 900 को समिलित करते हुए यानि 500 से लेना है हमें तो देखिए हम 60 का वैसा मल्टिपल लेंगे जो 500 के कर पांप सो से चोटा नहीं पांसो के करीब तो हम साथ में अगर 9 से गुणा कर लें तो हमारा क्या निकल कैसे चाहिए पानसो चालीस्त यनि 500 के पांसो के करीब सबसे पंद्रें 20 और 30 से 5 होजाएगी देखे उसके बाद हम शंख्या होत्य पर उसके बाद mm संख्या लेंगे उसके बाद mm uh यह द्यूंद इसके बाद हने लेंगे उसकर आप वृर्ण राशाथ सब्सक्राइब कुझा होत्त क्या हैallyा आफ-पism गुणे 13 मेरे till 1 WIN pal 94 6pur by 54 840 grass 606 गुणे क्रीवे क्या ? मेरा इंद आफे 840 उसका वाद हम लेंगे 60-市 गुणे पंद्रा जाएगा 900 को समीलित करते हुए लेना था तो पितनी ऐसी 3, 5 चार, यानि 7 वैसी संख्या उगी जो बारे, पंद्रे, बीस, और तीस'll से पुंत्र विभाईत होगी, हमारा answer क्या निकल गयाग्या? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 चली question समझ में आ गया होगा, next question पे चलते हैं देखे हमारा question क्या दिया हुआ है? हमारा कोश्चन दे घनाब के अकार वाले लकड़ी के एक टुकड़े को उसकी लंबाई से लंबरूप 4 बराबर काट कर 5 बराबर भागों में बाटा गया और इस परकार बने परतेक घन के टुकड़े का आईतन 27 सेंटीमिटर क्यूब हो गया घनाब का कुल पिष्चे चेतरफल ग्यात करें हमें क्या निकालना है घनाब का कुल पिष्चे चेतरफल निकालना है तो देखिए सबसे पहले हम इसे फीगर से समझते हैं हमें फीगर जो है 2D में बनाते हैं सबसे पहले हम फिगर से समझते हैं देखे हमने माल लिया कि यह एक लकडी का टुकडा है जिसे हमें question में क्या दिया है कि 4 cut लगाया जारा है बराबर यह पहला cut हो गया यह जो है पहला cut यह दूसरा cut यह तीसरा cut और यह जो है चौथा cut हो गया ये क्या हो गया चोथा कट हो गया अब देखिए ये लकड़ी का टुकड़ा है जो पांच बराबर भागों में बट गया और हमें परतेख भाग का क्या दिया हुआ है आयतन दिया हुआ हमें आयतन क्या दिया हुआ है 27 सेंटीमिटर क्यूब और जो परतेख भाग है वो एक घ खोटे घं का क्या दिया हुआ है हमें आयतन दिया हुआ है तो हमें यहां से इस छोटे घं का भुजा निकाल सकते हैं हमें आयतन क्या दिया हुआ है हमें आयतन दिया हुआ है आयतन क्या दिया है शताइज सेंटीमीटर क्यूब घं के आयतन का फर्मूला क्या होता है भुजा क क्या गया 3 cm अब देखिए घं में लंबाई चोड़ाइब उचाई क्या होता है बराबर होता है यानि इस छोटे घं का लंबाई भी 3 cm होगा चोड़ाई भी 3 cm और उचाई भी 3 cm होगा अब देखिए इस question में सबसे बड़ा बात क्या है समझने वाला यह जो लकड़ी का टुक के बराबर होगा और छोटा भाग का जो उचाई होगा वह क्या होगा बड़े लखड़ी के टुकड़े के उचाई के बराबर होगा तो देखिए छोटे भाग का छोटे भाग का चोड़ाई क्या है तीन सेंटीमीटर यानि बड़े भाग की भी चोड़ाई क्या होगी तीन से पता चल जाए बड़े टुकड़े का लंबाई पता चल जाए तो हम क्या निकाल सकते हैं उसका कुल प्रिष्टे चत्रफल निकाल सकते हैं तो देखिए लंबाई हम कैसे पता कर सकते हैं यह जो प्रतेक टुकड़ा है इसकी लंबाई क्या है 3-3 cm है तो देखिए अगर हम इस टोटल लंबाई को एड़ कर देंगे तो बरे टुकड़े की हमारा लंबाई निकल किया जागा यानि बरे टुकड़े का लंबाई के हो जागा 15 cm अब देखिए बरे टुकड़े की चोड़ाई पता चल गया उचाई पता चल गया और लंबाई पता चल गया तो हम कुल पिष् 3 क्या हो जागा 45 हो जागा plus b into h. b हमारा क्या है 3 cm और h क्या है 3 cm 3-3 क्या हो जागा 9 cm square plus h-l. h क्या है 3 cm और l क्या है 15 cm यह यह क्या हो जागा 45 cm square अब देखिए हम इसे add करेंगे तो यह हमारा क्या हो नवन और नौ क्या होजागा 99 यह निहीं होजागा दो गुने दो गुने 99 संटिमीटर इसक्वाई देखें दो से हम 99 में गुणा करेंगे तो यह हमारा क्या होजागा पूड़ा करते हैं तो 36 बेक्ति प्रति दिन 10 घंटे कारे करते हुए उस काम की दुगुन्नी मात्रा को कितना दिन में पूड़ा करेंगे तो देखे इस कोश्चिन को हम अब मैं फर्मूला लिख देता हूँ हमारा फर्मूला होता है and between आब देखें इस ब्रहाँर से सॉल्व करेंगे हमें क्या दिया हुए of 24 वेक्ति कितना दिन में चोबिस वेक्ति कार्या करते हुए एक काम को पूरा कर रहे हैं तो हमसे पूछ रहा है कि 36 बेक्ती 36 बेक्ती कितना दिन में 10 घंटा प्रती दिन काम करते हुए दूने काम को करेंगे तो देखे हम इस equation से D2 का value निकाल सकते हैं हम इस equation से D2 का value निकाल सकते हैं अब देखे हम इसे 2 से काटेंगे ये 2 से कितने बार में जागा 5 बार में 5 से हम पंद्रे को काटेंगे तो ये 3 बार में जागा उसके बाद बारे में हम 3 से गुना करेंगे हमारा क्या हो जागा 36 यानि 36 से हमारा क्या कर जागा 36 गड़ जाएगा यानि यहां से हमारा यहां से हमारा डीटू क्या निकल क्या गया 24 दिन हमारा आंसर क्या निकल क्या गया 24 दिन निकल क्या गया चली question समझ में आ गया होगा next question पर चलते हैं तो देखे हम इस question में सबसे पहले क्या करते हैं, इस परतिसत को हम fraction में change कर लेते हैं, हमें question में दिया है कि एक भाग को 25 परतिसत लाप पे बेच रहा है, तो 25 परतिसत को fraction में change करेंगे, तो यह हमारा क्या हो जागा, एक बड़ा चार, और देखे हमें question में दूसरा क्या दिया कि एक भाग को 20% हानी पे बेच रहा है, 20% को fraction में change करेंगे, यह हमारा क्या हो जागा एक बड़ा 5, तो देखे हम दोनों भाग के CP और SP का हम ratio निकाल सकते हैं, दोनों भाग के हम CP और SP का हम ratio निकाल सकते हैं, देखे हमने माले की जो पहला भाग लाभ पे बिक रहा है, उसका अगर CP 4 unit होगा, तो 4 पे 1 का लाब हो रहा है, यानि SP क्या हो जाएगा 5 unit, दूसरा भाग जो हानी पे बिक रहा है, उसका अगर CP 5 unit होगा, तो 5 पे 1 का हानी हो रहा है, यानि SP क्या हो जाएगा 4 unit हो जाएगा, अब देखे हमें question में क्या दिया हो है, कि समान मुल देके चान दियाू है, और यहां CP हमारा क्या रहे है, एक का पहले भाग का यहां rent और दूसरेज़़वाग का lep CP को बराबर करेंगे, डेखे, CP बराबर करने के लिए हम उपr 5 से गुमना कर लेते हैं और नीचे चार से गुना कर लेए, अब गयाए नीचे 5 क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा इस टू 5 में 5 से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा 25 हो जाएगा 5 में 4 से गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा 20 हो जाएगा और यहां हम 4 में 4 से गुना करेंगे तो यह क्या हो जाएगा अब देखिए CP का आगा, दोनों भाग का CP हमारा बड़ाबर निकल के आगया, तो देखिए उसका टोटल लागत कितना है, 20 यानि 40 यूनिट का टोटल लागत है, और बेचनी पर उसे प्राब्त कितना हो रहा है, 25 यूनिट, प्लस का 16 यूनिट, यानि 41 यूनिट उसे कर रहा है, यानि एक का profit हो रहा है, कितने पर 40 पर गुणे 100 करेंगे, तो निकल कि आ जागा, अगर हम 40 से 100 को काटेंगे, तो ये कितने बर में जागा, 2.5 बर में, यानि लाग परतिसात हमारा क्या निकल कियागा, 2.5 परतिसात, चलिए question समय में आ गया होगा, next question पी चलते ह देखे हमारा कोशिन क्या दिया हुआ है हमारा कोशिन दिये 2 बटा 9 और 7 बटा 10 दोनों के वियूत कर्मानुपाथी के योग का वियूत कर्मानुपाथी क्या है तो देखे हम सबसे पहले क्या करते हैं 2 बटा 9 और 7 बटा 10 का हम वियूत कर्मानुपाथी निकाल लेते हैं व्यूत करण में पाती का मतलब क्या होता, उल्टा, यानि इसका उल्टा क्या हो जागा, 9 बटा 2 हो जागा, और इसका उल्टा क्या हो जागा, 10 बटा 7 हो जागा, हमें क्या निकलना इसका योग निकलना है, तो देखें हम यहां से इसका योग निकलना लेंगे, तो LCM हमारा क यहां से हमारा क्या निकल किया गया यहां से निकल किया गया 83 बटा 14 तो हमें निकालना क्या है योग के बिद्वित करना पादी यानि इसका हमें उल्टा निकालना है तो देखे इसका उल्टा क्या हो जागा 14 बटा 83 हो जाएगा हमारा आंसर क्या निकल किया गया गया 14 बटा 83 यानि कौन सा ओप्षन होगा हमारा ओप्षन ए हमारा सही आंसर क्या निकल किया गया 14 बटा 83 चली कोश्चिन समझ में आ गया होगा नेक्स कोश्चिन पर चलते हैं देखे हमारा question क्या दिया हुआ है हमारा question दिया जितिन की आयू आज से 3 बर्स पहस्चाथ जितिन की बर्तमान आयू और 8 बर्स पुर्व उसकी आयू के औसल से दुगुन्नी होगी 5 बर्स पुर्व जितिन की आयू कितनी थी हमें क्या निकालना 5 बर्स पुर्व जितिन की आय वर्ष यानि तीन वर्ष पस्चान क्या हो जाएगा एकस प्लस का तीन जो आयू होगा वह हमें कोश्चन में दिया हुआ है बरत्मान आयू और आठ वर्ष पूर्व आयू के ओसर से दुगुन्नी है यानि अगर हम ओसर निकाल के उसमें दो से गुना करेंगे तो इसके आब निकल के आएगा अब दीखिए यहां से मारा दो से दो कट जाएगा हम यहां से लिग सकते हैं x प्लस 3 एक्वल टु क्या हो जाएगा x प्लस x माइनस का 8 अब देखिए ये हमारा क्या हो जागा x प्लस x क्या हो जागा 2x और इस x को अगर हम उस साइड लेगे जाएंगे यानि प्लस में तो माइनस में हो जागा यानि 2x में से x माइनस करेंगे हमारा क्या हो जागा x हो जाएगा और ये अगर अगर माइनस 8 को हम इस साइड लेगा हते हैं तो माइनस में तो हमारा kia हो जाएगा यानि प्लस का 8 और प्लस का 3 हमारा kia हो जाएगा इगारे हो जाएगा अब दिखिंए x का value क्या निकल कर अगए इगारेims निकल क क्या गया पांच बर्स पूल हो जाएगा एकस माइनस का पांच करेंगे यनि ये क्या हो जाएगा इगारे माइनस का पांच हमारा आंसर क्या निकल कर जाएगा छो बर्स हमारा आंसर क्या निकल किया गया छो बर्स निकल किया गया वह संख्या क्या है, हमें क्या निकाला है, संख्या निकाला है, तो देखें हम संख्या को कुछ माल लेते हैं, देखें हमने संख्या माल लिया A, B, हमने संख्या दो अंको वाली संख्या एक माल लिया A, B, आप देखें हमें कोश्चिन में दिया हुआ है, कि संख्या के अंको क गुननफल क्या है बारे है यानि A गुने B हमारा क्या है बारा है और दूसरा हमारा क्या दिया हुआ है कि अगर संख्या में अगर हम 36 एड कर दे यानि A B में अगर हम 36 एड कर दे तो जो हमारी नई संख्या प्राप्थ हो रही है वो क्या है संख्या के अंकों के अगर हम यहां अंको का गुननफल देखेंगे, यानि छो गुने दो करेंगे, तो क्या होगा, बारे हो जाएगा, अब देखें, अगर हम इसमें 36 एड करेंगे, तो यह हमारे क्या हो जाएगा, चतिस एड करेंगे, तो यह हमारे क्या हो जाएगा, अंठानमे हो जाएगा, तो हम इस 34 में अगर हम 26 IJ कर दें तो यह हमारा क्य हो जागा 70 यानि संख्या के अंको के इंटरचेंज्ज्ड से नहीं बनेगा 70 जो हमारा है अब देखिए यहां क्या है 22 यानि दो गुणे 6 12 है और अगर हम legislator 10 गरले हम इसमें हम इसमें हो जागा option C, यह निवा संख्या क्या होगी, 26 होगी, हमारा answer क्या निकल क्या होगा, 26 निकल क्या गया, चलिए question समझ में आ गया होगा, next question पर चलते हैं, देखें एक हमारा board mask के उपर अधायच simplification दिया हुआ है, board mask में हम सबसे पहले off का काम करते हैं, उसके बाद हम divide का का काम करते हैं, उसके बाद हम multiply का का काम करते हैं, उसके बाद हम plus का का काम करते हैं, उसके बाद हम minus का का काम करते हैं, अब देखें, हम सबसे पहले off का का काम करेंगे, यह हमारा क्या दिया है, 25 परत गुने 1 बटा 3 का हमें क्या दिया हो है 100 बटा 11 का 33 बटा 25 माइनस 15 परतिस्ट को अगर हम fraction में लिखेंगे तो यह हमारे क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 3 बटा 20 3 बटा 20 का 300 यह हमारे क्या है 300 है अब देखिए हम सबसे क्या लिखा करेंगे आफ का काम करेंगे देखिए हम 4 से अगर 720 को काटेंगे तो यह कितने बटा में जागा यह जो है कितने बटा में जाएगा 4 से एक बटा में जाएगा हाथ में 3 यह क्या हो जाएगा 32 आट बटा में 0 यानि 180 बटा में जाएगा उसके बाद हम यहाँ हम यहां जो है यहां हम सबसे पहले का का काम करेंगे यानि हम 25 से अगर 100 को काटेंगे यह कितने बार में जाएगा उसके बाद हम इस इगाड़े से अगर 33 को काटेंगे तो 3 बार में जाएगा इस 3 से 3 को काट सकते हैं हम इस 20 से अगर 300 को काटेंगे तो ये कितने बार में जाएगा 20 से 300 को काटेंगे ये 15 बार में जाएगा देखिए यहां से हमारा क्या बच गया यहां से बच गया 180 प्लस 57 डिवाइड 19 गुने यहां हमारा क्या बच गया 4 बच गया माइनस का माइनस का यहां हमारा क्या बच गया? तीन गुने पंद्रे यानि ये क्या हो जगा? पैतालीस हो जाएगा अब देखिए हम अगर संताओन में अगर हम भाग देंगे 19 से तो ये कितने पर में जाएगा? ये चला जाएगा तीन पर में यानि यहां से हमारा हो जाएगा 180 प्लश का 3-4 माइनस क्या हो जाएगा मारा 45 हो जाएगा अब देखिए तो 12 12 हम इसमें एड कर देगCare तो यह हमारा क्या हो जाएगा 192 forces 45 हम 192 मैंसे तो हमारा क्या हो जाएगा 146 हमारा answer क्या निकल किया गया, 146 निकल किया गया, चलिए question समझ में आ गया होगा, next question पर चलते हैं, देखे हमारा question क्या दिया हुआ है, हमारा question दिया एक तिर्भूज के, तीनो कोनों के मापों का अनपात 1 is to 2 is to 3 है, सबसे बड़े कोन का माप क्या है, हमें क्या निकलना सबसे बड़े कोन का माप निकलना है, अब देखे, तीनो कोनों के मापों का हमें अनपात दिया हुआ है, हमें अनपात क्या दिया हुआ है, 1 is to 2, 2 is to 3 दिया हुआ है, तो देखे हम यहां से तिर्भूज का तीनों कोन मान सकते हैं देखे हमने मान लिया कि एक कोन जो है वह 1x है दूसरा कोन 2x है और तीसरा कोन क्या है 3x है तो हम यहां से तिर्भूज के तीनों कोनों का योग निकाल सकते है तिर्भूज के तीनों कोनों का योग क्या होता है 180 डिगरी यानि यहां से जो हमारे योग निकल के आएगा वो किसके बराबर होगा 180 डिगरी के बराबर होगा तो हम यहां से योग निकलेंगे 1x प्लस का 2x प्लस का 3x यह किसके पराबर हो जागा, 180 degree के पराबर हो जागा अब देखिए, यहां से माड़ा योग क्या हो जागा हम इसे add करेंगे, तो यह हमारा क्या हो जागा, 6x हो जाएगा किसके पराबर हो जागा, 180 degree के पराबर यहाँ से हमारा x क्या निकल क्या जागा 30 डिगरी निकल क्या जागा अब देखिए x का value हमें पता चल गया तो हम से question में पूछ क्या रहा है सबसे बड़े कोन का map सबसे बड़ा क्या है 3x यानि हमें क्या निकलना है फिर मिलते है next class में अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और क्लास को अपने दोस्तों के साथ सेर करना बिलकुल मत भूलिएगा चलिए बाई बाई